जय हिंद दोस्तों, मैं Lavkush Kumar runner, national player, state medalist. दोस्तों, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्रिय YouTube channel Lavkush running tips पर। दोस्तों, आप सभी का मैसेज आ रहा था कि 800 मीटर का workout प्लान बता दीजिए, तो आज मैं फिर से हाजिर हूँ 800 मीटर के workout प्लान को लेकर। तो दोस्तों, आप 800 मीटर का workout workout प्लान को डेली फॉलो कीजिए। यह workout प्लान पाँच हफ्ते का रहेगा, जिसे कि आप डेली फॉलो करेंगे तो आपकी टाइमिंग और स्पीड में इंक्रीज होगा। अगर आपकी टाइमिंग दो बीस के आसपास आ रही है तो आप workout को पाँच हफ्ते तक अच्छे से करेंगे तो आपकी टाइमिंग दो मिनट आ जाएगी। एक मिनट पचपन सेकंड के बीच में हो सकता है आपकी टाइमिंग अच्छे से आ जाएगी आराम से। और उसके बाद आ, आते हैं workout प्लान पे, कैसे है workout प्लान देखते हैं।
जब आप ग्राउंड पे जाते हैं तो आप नॉर्मल स्ट्रेचिंग करें, उसके बाद वार्म अप करें, चार पाँच ए बी सी एक्सरसाइज करें लाइट लाइट, उसके बाद स्ट्रेचिंग करें और सत्तर से अस्सी परसेंटेज पे अपना स्ट्राइड लगाएं। अब आते हैं आपके मेन workout पे। तो आपका मेन workout मंडे को रहेगा मॉर्निंग में 1200 मीटर का दो रेपिटेशन, आप उसमें रिकवरी पर रेपिटेशन में चार मिनट ले सकते हैं। फिर जब का 1200 मीटर का आपका रेपिटेशन पूरा हो जाता है तो आप 1000 मीटर का दो रेपिटेशन लगाएंगे, उसकी भी रिकवरी रेट रहेगी चार मिनट। उसके बाद आप कूल डाउन करेंगे, स्ट्रेचिंग करेंगे। अब उसी दिन आपका इवनिंग में तीन से चार किलोमीटर रहेगा, जिसकी पेस जानी चाहिए चार मिनट से चार दस के बीच में। आप फिर उसके बाद आप कोर एक्सरसाइज नॉर्मल करेंगे, फिर कूल डाउन करेंगे, स्ट्रेचिंग करेंगे, छोड़ देंगे। फिर आते हैं अगले दिन ट्यूसडे, मंगलवार का। मंगलवार का आपका मॉर्निंग में हिल रनिंग रहेगा, जिसकी ऊंचाई अगर 100 मीटर 200 मीटर हो तो बहुत अच्छा रहेगा, नहीं तो आप हिल रनिंग कर सकते हैं अच्छे से। आप फिर कूल डाउन करेंगे, स्ट्रेचिंग करेंगे, छोड़ देंगे। अब उसी दिन इवनिंग में आपका रहेगा फाटलेक ट्रेनिंग, जो कि सात मिनट का तीन सेट रहेगा और टोटल समय 21 मिनट हो जाएगा। फिर आप कूल डाउन करेंगे, स्ट्रेचिंग करेंगे। अब आते हैं अगले दिन पे, वेडनेसडे, बुधवार। अब बुधवार को आप 40 से 45 मिनट तक पेस रनिंग करेंगे। पर किमी का पेस रहेगा आपका पाँच मिनट से पाँच मिनट दस सेकंड के बीच में।
उसके बाद आप कूल डाउन करेंगे, स्ट्रेचिंग करेंगे, छोड़ देंगे। फिर उसी दिन इवनिंग में आप जब ग्राउंड पे जाते हैं तो वार्म अप करेंगे, स्ट्रेचिंग करेंगे, उसके बाद all A B C exercise करेंगे, जिससे कि आपकी पूरे बॉडी में पावर आएगी, आपका थाई भर जाता है, आपका पेट पकड़ लेता है, आपका हैंड भर जाता है, आपकी फ्रीक्वेंसी के लिए, आपका हैंड मूवमेंट के लिए ए बी सी एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। आप इसको अच्छे से करिएगा। अगर आपको ए बी सी एक्सरसाइज नहीं आती है तो मेरे चैनल पे जाके lavkush running tips पे आप ए बी सी की एक्सरसाइज को देख सकते हैं। फिर आप कूल डाउन करेंगे और स्ट्रेचिंग करेंगे, फिर छोड़ देंगे। फिर आते हैं अगले दिन के workout पे, थर्सडे, गुरुवार का। गुरुवार को आपका चार चार ठो छः सौ मीटर का, चार तीन सौ मीटर का, दो दो सौ मीटर का रहेगा, जिसकी रिकवरी रेट नब्बे सेकेंड का रहेगा। आप उसके बाद इतना करने के बाद आप कूल डाउन करेंगे और स्ट्रेचिंग करेंगे। इन सभी स्ट्राइडों को लगाने के लिए आप अपना बेस्ट टाइमिंग दीजिएगा, आप जितना हो सके उतना अच्छा करिएगा। फिर उसी दिन इवनिंग में हर्डल workout करेंगे, जो कि हर्डल workout अगर आपको नहीं आता है तो आप मेरे चैनल पे जा कर के हर्डल workout को का वीडियो देख सकते हैं। और जिस प्रकार हर्डल workout हो रहा है उसी प्रकार आप करिएगा। वीडियो में जैसे जैसे हर्डल workout करे, कर रहे होंगे वैसे आप करिएगा। अब आते हैं फ्राइडे को। फ्राइडे को मॉर्निंग में आपका रहेगा चार किलोमीटर का पेस रन, जिसकी टाइमिंग जानी चाहिए तीन पंद्रह से तीन तीस के बीच में पर किमी। आप उसके बाद कूल डाउन करेंगे, स्ट्रेचिंग करेंगे, फिर छोड़ देंगे। अब उसी दिन फ्राइडे को इवनिंग में आप आल कोर एक्सरसाइज करेंगे, जो कि सभी कोर एक्सरसाइज तीन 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 सेट करिएगा। उसके बाद आप तीस तीस सेकेंड का करेंगे कोर एक्सरसाइज को। अब आते हैं सप्ताह के अंतिम दिन सैटरडे को, यानी शनिवार। शनिवार को आपका मॉर्निंग में 1500 मीटर रहेगा वार्म अप के तौर पे। उसके बाद आप अपना वार्म अप करने के बाद 400 का आप दो रेपिटेशन लगाएंगे। उसके बाद फिर 200 का आप दो रेपिटेशन लगाएंगे। उसके बाद कूल डाउन, स्ट्रेचिंग, फिर छोड़ देंगे। अब उसी दिन शनिवार को इवनिंग में, इवनिंग में ऑल ए बी सी एक्सरसाइज आप कर सकते हैं, अच्छे से पूरा ए बी सी एक्सरसाइज करिए। और हर एक ए बी सी एक्सरसाइज में आप दो दो सेट करिएगा। उसके बाद आप हो सकता है तो आपको अगर शाम को टाइम मिलता है तो आप उस दिन वेट ट्रेनिंग भी कर सकते हैं। शाम को जैसे छः बजे जिम में जाकर आप वेट ट्रेनिंग का वीडियो मैं आपको लिंक में भेज दूंगा।
फिर उसके बाद संडे को संडे को आप फुल रेस्ट कीजिए और अपने डाइट पर ध्यान दीजिए। इन सभी वर्कआउटों को करने के लिए आप अपने डाइट का अच्छा ध्यान दें। डाइट जितना अच्छा लेंगे उतनी अच्छी आपकी टाइमिंग आएगी और आपका स्पीड और इंड्योरेंस सब बढ़ेगा। डाइट पे बहुत ज़्यादा ध्यान दें।
तो दोस्तों यही था आज का 800 मीटर का workout प्लान, जिसको आप डेली फॉलो करके आप अपने स्पीड इंक्रीज कर सकते हैं, अपने टाइमिंग को तोड़ सकते हैं। आपकी अगर टाइमिंग दो मिनट बीस सेकेंड आ रही है तो आप अपनी टाइमिंग को एक मिनट पचपन सेकेंड और दो मिनट के बीच में कर सकते हैं। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और याद रहे इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें, जिससे कि और दोस्तों लोगों का भी फ़ायदा हो सके, वो भी अपने टाइमिंग को इंक्रीज करें और अपनी टाइमिंग को कम करें, अपने स्पीड को इंक्रीज करें। तो अगला वीडियो मेरा दोस्तों कोर एक्सरसाइज पर रहेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।